और यहां पर आपको एलेक्टिक वहिकल है और यहां पर यह रोड पर चलने वाली ट्रेन है जो आप देखो एक लाइन से और इधर आपको टिकेट काउंटर मिलेंगे मैं जू में कई बार आया हूं लेकिन मैं इसके अंदर कभी नहीं गया और पहले जो था यह क्लोज था मुझे ऐसा लगता है यह फिलहाल कुछ दिन पहले ही बना है दोस्तों यह देखोगे यह इगल आउल है आपको यह एक प्रकर का उल्लुई है लग रहा है जिसे देखने म इंटर्टेंट करते हैं हम उस एनिवल्स के पास हैं कि जिसको इंडियन ओयल ने अडॉप्ट किया है अपने लोगों के लिए आप सभी अभी दोपहर के करीब धाई बज रहे हैं और मैं हूँ इस वक्त जू में हम सभी जादातर जो है जू जो है वो सुखे जब तरके होती है जब बारिश नहीं हो रहा होता है और धूप होता है तो उस वक्त हम लोग आते हैं जू घूमने के लिए अलाकि मेरा ये मनना है कि जादातर जो एनिमल्स जो देखने को मिलते हैं जू में वो और डूर में वो बारिश के वक्त ही होते हैं क्योंकि धूप के वया से गर्मी के वैसे बहुत सारे भी जनवर जो है वो बाहर नहीं होते हैं तो जादातर में कभी भी बारिश में तो आ कभी बारिष होने काई से काफी पेर पोदे है वह भींग चूके हर्याली है तो आज मैं वही देखने वॉला हूं कि क्या वा कि में बारिश में जो एनिमल्स होते में हैं वह जादा देखने को मिलते हैं या नॉर्मल भूप के VAKT और सुखे व Lol सबस्क्राइब करूंत झाल झाल संजे गांधी बाइलोजिकल पार्क का मैप तो आप इसको देख करके पुरा जू जो है वो आप है घुम सकते हो और इसका हर चीज का आपको दिखा हुआ लिखा हुआ मिल जाएगा आपको जैसे नीचे ड्रिंकिंग वाटर आपको बोट जेट फूट कोट बांडरी ये वगहरा वगहरा और कुछ इस तरफ आपको मिल जाएंगी लाइने तो कुछ इस तरह का मैप देख करके आप पुरा जूज हो आप भूम सकते हो दोस्तों यह देखो यहां पर कितनी गाड़िया एक लाइन से लेगे हुए यह जितनी भी आप गाड़िया देख रहे हो यह एवी है यह एलेक्रिक वहिकल है आपको बैटरी से चलने वाली है तो नेच्छरल का काफी धिया गया इसके अंदर मे जो है कि काफी दिनों से इसके अंदर एवी का निज rubbish सकते है और आप देख सकते हो और इधर जो हो उसका मताली सकते हो वह चल रही है तो ऑप ट्रेंट वाली नहीं है यह तो रोड पे चलने वाली ट्रैन है दोस्तों अगर मैं बात करूं यह सामने हैं इंट्री गेट और यहां पर आपको एलेक्टिक वहिकल है और यहां पर यह रोड पर चलने वाली ट्रेन है जो आप देखो एक लाइन से और इधर आपको टिकेट काउंटर मिलेंगे तो जैसे ही आप इंटर करोगे यहां आपको इंटर करने के बाद ही यह साही सबीदा जो आपको मिल जाएंगी तो आप चाहो तो इवी से रिलेटर जो इवी गाड़ियां उनसे भी आप पूरे जुगों सकते हैं और इस प्रेंट से भी तो देखो दो जैसा कि मैंने आपको कहा कुछ इस तरह कि अइनिमल्स जो हैं बारिष में कुछ जैदा ही इंटरटेंट करते हैं तो यहां पर आपको दीख रहा होगा जो भालُّ थो कुछ इसी तरह से जैसा मैरा जो मैंने सोचा है इसी तरह से की बारिष के वक्ते में भी अनिमल्स ञिए वो अच्छे खा से बाहर निकले हुए थे अपने केट से अपने पंजरे से बाहर होते हैं क्वाफी दिनों से इस तरह से बारिष की उम्मिर लगाई जा रही थी क्यूंकि जिस तरह से गर्मी थी उस रिए से बारिष तरह से होना चाहिए था जो रहा है अलकि ये मेरे नजरी से जब मैं अगर व्लॉक शूट करने जाता हूं तो ये बारिश का थोड़ा सा जो है ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है लेकिन कोई बात नहीं अगर मुझे थोड़ा प्रॉब्लम होता है तो हम लोग मैनेज कर सकते हैं लेकिन अगर वातावरन को कर गार कर दिक्कत हो तो ये इंसान के लिए नुक्सान दे होगा तो बारिश होना अच्छा है और होना चाहिए पूछ इसी तरह से लगतार हो अग्याश भाड़र विद्धो यह इन्लां और गयर Tech झाल में हैं बहुत सारे जैसे किम हैं कि पुछ गोल्डन प्रिजेंट है और इधर बहुत सारे तोता वगरा यह सब चीज तो यह पुरा जो है वो बर्ट का एरिया है तो दोस्तो बारिश जो है एक बार फिर से तेज हो चुकी है और मुझे लगता है कहीं चिपना पड़ेगा तो देखता हूँ कोई जगा और चिपता हूँ सो फ्रेंड्स आप यह सब देख सकते हो कि जितने सारे जो हिरन है वो अपने चारो तरफ पूरी तरह से जो एक इन लोगों को खुला जो आबोहा वाजर मिलना चाहिए और जो इन लोगे बारिश के वक्त जो घूम करके हर तरफ ठैले हुए होते हैं वो उनको नॉर्मल जैसे थूप के वक्त वो इस तरह से आपको नहीं दिखेंगे बाहर यह सीज़ आपको हमें ओसे लगता है जैसा मैंने कहा वो मैं इसी तरह से वो देख रहा हुए दुख आप तरही यह सब जैसे यह हैं बाराय सिंगा तो बारिश होने के बाद देखो आपकी इस तरह robot से ये बा सारे एनिमल्स जहें वो पूरी तरह से आपको दिखेंगे बाहर निकले हुए दोस्तों यहां है बगल में जील और एक बैग कुछ इस तरह से बारिश यह लगता है कि पेर का बारिश पानी गिर रहा है यह बारिश नहीं है तो कुछ इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके एक बैग लगता है जैसे कि बारिस जम जमा के हो रहा है लेकिन यह बारिस नहीं है यह पेड़ का पानी गिर रहा है तो अभी जो है यह बीच बीच में जो एक बारिस होने लगता है तो इधर उधर चिपने के लिए भगना पड़ता है तो यह कुछ जो है इशो हो सकता है क्योंकि यहां तो आपको जादा पेर पौदा मिलेगा और बारिस होने के बाद थोड़ा जादा ही हरे भरे जो हैं वो पेर दिखते हैं और जैसे मैंने कहा तो अभी फिलाल मैंने जादा तर दो एनिमल्स को देखें कि वो बाहर मुझे दे हैं और जो मैंने डे में जो मतब धूत के वक्त जो मैं से पहले कई बार जूत मैं कई बार विजिट किया हूँ यहां भी और यहां से बाहर भी मैं विजिट किया हूँ तो यह कुछ मुझे बाकी से डिफरेंस लगा कि बाकी जो एनिमल्स है वो मुझे बारिश में कुछ ज जो की नहीं होगा तो थोरा सा दिक्टत है। लेकिन बारिष में भी आप अच्छा खासा आप जूजह आफ चाही हो्य लेकिन बारिश में भी व्याइनिम कर दिन वाहने जाा जाँ को अनियों जाले जायाल दखने को मिले जो कर दोस्तों यु games के पास है कि जिसको इंडियन ओयल ने अडॉप्ट किया है अपने लोगों के लिए काफी गिला हो चुका है इसका एरिया और कुछ पानी जो है यहां जम चुका है दोस्तों जू से रिलेटेड अगर मैं क्यूज एक कोश्चन की बात करूं तो इंडिया का जो सबसे बड़ा जो लार्जेस जू है वो चेन्नई में है जो की अरिगनर अन्ना जूलोजिकल पार्क के नाम जाना जाता है जहां तक कि मैंने जो इसके बारे में पता किया है यह करीब 1260 एकर में पहला हुआ है तो सबसे बड़ा जो है वो अन्ना जूलोजिकल पार्क है भारिश में अगर आप जू आते हो तो एक चीज़ यह भी आपको देखने को मिलेगा कि लोगों को जो भीर है वो आपको कम मि मिलेगा और अभी तो मैं हूँ इस वक्त है फिलाल एलिफेंट के एरिया के पास तो काफी अच्छा लग रहा है यहां पर दोस्तों यह है तॉलेस्ट एनिमल सब के लिए तो भने के लिए इंतिजाम नीचे होता है और इसके लिए करीब पांच फिट उंचा यह आपको दिखरा होगा यह तरीब पांच फिट उची है और यह एक दो तो वैसे लिए इसके गरते हो इतनी लंभी इन तो यह तो आराम से पेर से तोर कर के ही पत्ते खा सकता है और जस तरह से इसके हाइट है उस तरह से इसके रखने के लिए भी ताफी उच्छी है औरल लंभी जो है वो इसको धर के सकते हो बनाया गया इसके रहने के लिए दोस्तों बारिश होने के बाद भी ऐसा नहीं है कि जू में लोग कम है आप देखो जिस तरह से बोटिंग की सबारी हो रही है लोगों की काफी अच्छे खासे है मतलब ऐसा नहीं है कि बारिश होने के बज़ाशे लोग जो है वो कम है लेकिन बारिश के बज़ाशे तो कम हो गई तो बोटिंग से पता चल रहा है कि अच्छा खासा इस इस आप से सर बोटिंग कर रहे हैं तो जू में अभी भी बहुत सारे लोग तो दोस्तों यह जंपिंग ब्रिज जो कि इस पे चलने के समय यह जंप करता है तो ज्यादा कुछ यहाँ पड़ तो भी कोई जंप नहीं कर रहा है फिलाल आप देखो तो यह जंपिंग ब्रिज है दोस्तों इधर तो आपको एक दूसरा गेट है जो बाहर के और निकल जाता है तो मुझे भी बाहर तो नहीं वीदर ही विजिट करना और यह है आपको वो स्टेशन जहां आपको बैटरी चालिज जो गारिया है वो यहां पर मिलेगी इसके लिए आपको कुछ फेर देना होंगे सब्सक्राइब थर्टी या 55 रुपीज दोस्तों जब आप जूम में आओगे तो इसमें आपको एक छोटा सा फूलों का गार्ड़ों मिलेगा जो कि यह है एक छोटा सा गार्ड़िन और यह है इसके इंट्री और इसमें अभी खैर तो उतना सारा तो ज्यादा देखने को फूल नहीं मिल रहे हैं फ्लावर्स तोड़ी बहुत हैं और ज्यादा तर अभी तो गुलावी देखने को मिल रहे हैं हो सकता अभी इसमें अभी फिलाल अभी ही बहुत सारे जहें वो बहुत गया होंगे जैसे देखेंगे अभी वर्कस कुछ काम कर रहे हैं तो यह एक छोटा सा आपको फूलों से बढ़ा हुआ गार्डेन है एक नरफ होर सो दोस्तों यहां बन पर आने के लिए मैं आपको कुछ यह हम कुछ देखा दो कि आपके खाने पीने के लिए आपको इस तरफ सामने होटल definite हैं और होटल के ठीक आप मैं इस थेस्वाड़ी और आपको बोली सावारि करणा हो तो वह यहां पर आसकते हैं तो इसका जो कुछ फीस है वो आपको वाप ले सकते हैं यहां पर और यहां बगल में है यह जील है अगर मैं इस जगह की बात करूं तो पहले तो यहां पर सीरिया नहीं हुआ करती थी यह आप देखोगे यहां पर सीरिया है और इसके ठीक उस तरब जो है वहां पर बोट सब्सक्राइब करना है तो उनको वहां पर जाना होगा और जो टिकेट का फेर है वो देना होगा और यह कुछ चैंजे सुबहे हैं अलकि यह अच्छा खासा जील है बड़ा और काफी अच्छा लग रहा है इस वक्त और आप देख रहे होगे जो बारिश तो भी तो नहीं ह हो लग रहा है तो मतलब अगर कोई बच्चे हो बुड़े हो जो भी अगर घुनते हैं तो उनको अतना हरास्मेंट नहीं होगा तो उसलिहाज से अभी जो है इस मौसम में जो मैंने सोचा था को वह उस हिसाब से मुझे वही लग रहा है दोस्तो इसमें मैं जो में कई बार आया हूँ लेकिन मैं इसके अंदर कभी नहीं गया और पहले जो था यह कुलोज था मुझे ऐसा लगता है यह फिलहाल कुछ दिन पहले ही बना है और मैं इसके अंदर अब जाओंगा और आप सबको दिखाओंगा इस सुझे देखने से यह लगता है कि इसके अंदर उलू के बहुत चारे प्रजाती होंगे और और बी ऐनिमल्स होंगे जैसे बैट रम गादर और और भी तो देखते हैं इसके अंदर किया है क्योंकि यह मैं फॉर्स टाइम जा रहा हूं क्योंकि पहले यह बना हुआ नहीं था यह अभी लेटेस्ट बना है पहले मैं इतनी बार आया लेकिन मैं इसमें कभी नहीं गया देखता हूं इसके अंदर क्या है तो कुछ इसमें एनिमल्स के ही लगे हुए स्टैचू यह बैट चंगालर और मुझे फुरा सा अलगी दिख रहा है पिछले बार से यह तो मैं फॉस्ट टैम आया है इसके अंदर में तो कुछ उल्लू है बहुत सारे हैं जैसे यह एनिमल्स हैं और कुछ भेडिया लोंबिया यह सर्व दोस्तों यह कुछ ऐसा लग रहा है जिसे देखने में कि होडर की तरह तो कुछ वाइल लाइप से जुरा एक अलग ही यह कंपाउंड है तो मैंने फॉस्ट टैम मुझे देख रहा हूं मैं आज तक में करीब करीब अच्छा खासा मैं आ चुका हूं इसके अंदर कि आशि तो मैं इसको फिलाल मैं भी देख रहा हूं थेले मैं कई बार आills है लेकिन मैं देखनी काफि डार्टा इन meer मैं मत लाईट कम है कि डार्क वाला किल आप को एगा इसके अंदर अंदर में अंदेर और ंदेर ऊजु पो इसमेर में आपको चमगादान मिलेगा तो काफी अलगी लग रहा है इसमें यह है कि इसके अंदर में कुछ डिस्टेंस पर एस लग वह है तो गर्मी नहीं लगकई तो इह हर दिस्टेंस पर थोड़ा थोड़ा इसी है तो यह कुछ अच्छा लग रहा है तो दोस्तों करीब दो गंटे हो चुके हैं मुझे इसमें और मुझे लगता है कि मुझे अब यहां से अपने इस ब्लॉग को एंड करना चाहिए तो दोस्तों कैसे लगी वीडियो और यहां का जितना जो मैंने आपको जो व्यू दिखाया और काफी जो एनिमल्स थे जो मैंने आपको जिसे बताया कि नॉर्मल डे में जो हम लोग आते हैं जिस समय जो काफी धूप होता है करीब बारा बज़े एक बज़े या ग्यारा बज होता है और गर्मी की वज़ा से जो बहुत सारे जो एनिमल्स होते हैं वो बार देखने को नहीं मिलते हैं तो मैं फर्स टाइम आज मैंने वही देखने के लिए आया जू तो कि मैं आप सब को भी दिखा सब हूँ कि जब हम लोग तो बाकी डे में जो है वो जू और घूमते उमीद है कि आप सब को वीडियो काफी पसंद आयोगी और जैसा मैंने एकस्पेक्ट किया था जैसा मैंने उमीद किया था बिल्कुल वैसा ही मुझे देखने को मिला और काफी मुझे भी अच्छा लगा इसमें एक चीज़ और ये बेनिफिट ये है कि आपको इस मौसम में ज्यादा थाकान मैसूस नहीं होगा जो आपको धूप में जब आप निकलते हो और पूरा करी भी अच्छा खासा बड़ा है कोई शोटा तो जू है नहीं कोई पार्क तो है नहीं कि ये बड़ा है और आपने इसमें देखा इतना बड़ा जील है कि बहुत जगा इतना बड पार्क भी नहीं होता जितना बड़ा इस जू में जील है तो जितना बड़ा जो जू है उस लिहाद से आप अगर धूप में अगर निकलते हो और जू घूमने के लिए आते हो तो आपको थोड़ा ठाकान हो सकता है लेकिन आज जिससाब से जिस मौसम में मैंने आपको करना कोई भी सवाल हो तो कमेंट करना मिलते हैं अगले तरह की इसी तरह के व्लाग में तब तक के लिए गुडबाई हैवनाइस डे खुदा हाफीज जाहिन जाहिन का प्रभ़ जाहिन आपको दिससाब सते हुड़ाईस जाहिन आपको कि रच्पान करना मिलते हैं अधको के लिए खुदाएफान का व्लाग रखिए जाल तरह के व्लाग में ढूम झाल झाल